हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल Ghar Ki Rasoi and tips and blog में। तो फ्रेंड, आज हम लेकर आ गए हैं गाय के घी बनाने का तरीका। गाय के दूध, दो केजी दूध के सप्ताह दिन के मलाई से दोगुना घी बनाने का तरीका, वो भी बिना बिजली, बिना मशीन, सिर्फ दो मिनट में मलाई से मक्खन बनाएँगे फ्रेंड। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है फ्रेंड, प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करें। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें। अगर चैनल में नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि कोई भी नया वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, ये सप्ताह से दस दिन का मलाई है, गाय के दूध का निकाला हुआ मलाई है फ्रेंड। तो मलाई को फ्रिज में स्टोर करना है फ्रेंड। तो फ्रिज से हम थोड़ी देर पहले ही बाहर निकाल लिए थे। उसके बाद एक कलछी लिए हैं, उसके बाद इस तरीके से फेंटना है। बस दो मिनट ही फेंटेंगे फ्रेंड, तो आसानी से मक्खन छोड़ देता है मलाई, क्योंकि ये ठंडा रहता है ना, तो बहुत आसानी से मक्खन छोड़ने लगता है। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं मलाई का टेक्सचर एकदम क्रीमी हो गया है। उसके बाद ये दानादार हो जाएगा फ्रेंड। तो फ्रेंड, हम बिल्कुल भी वीडियो को स्किप नहीं किए हैं। तो आप देख सकते हैं दानादार हो गया है, एकदम दानादार हो गया है, आप देख सकते हैं। तो अब हम इसमें पानी डालेंगे फ्रेंड। तो पानी हम अभी नॉर्मल डाल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पंजाब जालंधर में मौसम थोड़ा सर्दी सा होने लग गया है फ्रेंड। तो यहाँ पे नॉर्मल पानी डाल रहे हैं। अभी हल्का हल्का मौसम सर्दी का हो गया है। अगर गर्मी का मौसम है आपके यहाँ तो आप फ्रिज का ठंडा पानी डालें फ्रेंड, तुरंत ही आपका मक्खन निकल आएगा। तो आप देख सकते हैं मक्खन छोड़ दिया है मलाई। तो एक बार और कलछी से फेंट लेंगे इस तरीके से, ताकि अच्छे से ऊपर आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, एकदम अच्छे से घी ऊपर आ गया है। तो फ्रेंड, अब हाथ लगाना पड़ेगा। अभी तक तो मैं हाथ नहीं लगाई थी। अगर आप हाथ नहीं लगाना चाहते हैं तो आप जो पूड़ी छानने वाला छन्नी है उसके सहायता से आप मक्खन को ले सकते हैं फ्रेंड, लेकिन मैं हाथ ही लगा लेती हूँ।
इस तरीके से आप देख सकते हैं। आप पूड़ी छानने वाले छन्नी की सहायता से आसानी से मक्खन को ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं, हाथों की सहायता से इकट्ठा करना है मक्खन सबको। वाह, आप देख सकते हैं कितना बढ़िया मक्खन निकल गया है फ्रेंड। तो इसी तरह से गोल गोल बना लेंगे मक्खन का गोला और एक बर्तन में रख लेंगे। तो फ्रेंड, जो बर्तन में आप घी बनाएँगे उसी में ही गोला को रख लीजिए। मैं कढ़ाई लेकर नहीं बैठी थी, इस वजह से मैं दूसरा ही बर्तन में रख लिए हैं, तो फिर बाद में हमको कढ़ाई में डालना पड़ रहा है। तो फ्रेंड, हम सारे मक्खन को निकाल लिए हैं और उसका जो दूधी बचा है छाछ, उसमें हम पानी मिलाकर अपने पौधे में डालते हैं फ्रेंड। अपना कढ़ी पत्ता में आप देखे होंगे, मैं कढ़ी पत्ता का वीडियो डाल रखी हूँ, शॉर्ट वीडियो। मेरा कढ़ी पत्ता बहुत ही बढ़िया ग्रो कर रहा है फ्रेंड इसी से। और मैं मिर्ची भी लगा कर रखी हूँ, बहुत फला है मिर्ची। तो आप इसे दो दिन तक रेस्ट में रख दीजिए, उसके बाद पानी मिलाकर पौधे में डालिए, आपका पौधे बहुत ग्रो करेगा। तो फ्रेंड, मैं मक्खन को इधर गैस में रख दी हूँ और गैस को ऑन कर दी हूँ फ्रेंड। तो फ्रेंड, हाई फ्लेम में अगर घी को पकाइएगा चलाते हुए तो आपका घी दो मिनट में खर जाएगा फ्रेंड। तो टोटल आपको पाँच मिनट में मक्खन और घी दोनों बनकर तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड, उसमें हम एक सीक्रेट चीज़ डालेंगे, जो चीज़ है एक चम्मच चीनी। तो फ्रेंड, चीनी डालने से आपके घी का कलर भी अच्छे आएँगे और आपका घी मलाई से दोगुना बनकर तैयार होगा। फ्रेंड, आप देख सकते हैं कितना घी बन रहा है, कितना सारा घी है एक सप्ताह के मलाई से, वो भी गाय का फ्रेंड। तो फ्रेंड, बाज़ार में जब आप गाय का घी लेने जाएंगे तो बहुत महंगा मिलता है फ्रेंड, भैंस के घी से ज़्यादा महंगा गाय का घी मिलता है। तो वह आप देख सकते हैं कितने सारे घी बनकर तैयार हुआ है, घी में कितने अच्छे कलर आए हैं फ्रेंड। तो मैं घी को हाई फ्लेम में चलाते हुए पकाई हूँ, तो दो मिनट में घी हमारा खर गया है। तो फ्रेंड फ्रेंड अब मैं गैस को बंद कर दूंगी। और आप चाहे तो इस खुरचन से मिठाई भी बना सकते हैं, लेकिन मैं अभी मिठाई नहीं बना रही हूँ। मैं मिठाई का रेसिपी पहले बहुत शेयर कर चुकी हूँ फ्रेंड। तो घी को हल्का सा ठंडा होने देंगे, उसके बाद इस तरीके से छन्नी से छान लेंगे। आप कॉटन कपड़ा से भी छान सकते हैं फ्रेंड।
शीशे के बर्तन में स्टोर करने से जल्दी ख़राब नहीं होता है फ्रेंड, लेकिन मेरे पास फ़िलहाल शीशा का बर्तन नहीं है, शीशे का डब्बा तो मैं प्लास्टिक वाला में ही कर रही हूँ। लेकिन घी को थोड़ा ठंडा करके डालना है फ्रेंड। घी हल्का सा ठंडा हो गया है, उसके बाद ही मैं छान रही हूँ। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, कितना बढ़िया घी बनकर तैयार हुआ है। इसमें एकदम थोड़ा सा खुरचन बचा है और कढ़ाई में बिल्कुल भी लगा नहीं है फ्रेंड, बिल्कुल भी चिपका नहीं है, आसानी से कढ़ाई साफ़ हो जाएगा। तो आप इस खुरचन को ऐसे भी खा सकते हैं गुड़ मिलाकर या चीनी कुछ भी, या मिठाई भी बना सकते हैं, क्योंकि फ्रिज में मलाई को स्टोर करने से फ्रेंड मलाई ख़राब नहीं होते हैं, सप्ताह दस दिन तक तो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। और आप अगर फ्रीज़र में स्टोर करेंगे तो आपके मलाई महीनों महीनों तक नहीं ख़राब होते हैं फ्रेंड। तो मैं फ्रिज में ही स्टोर की थी, तो आप देख सकते हैं कितने सारे घी निकल गए हैं, गाय का घी फ्रेंड। तो मैं अक्सर ऐसे ही घी बनाती हूँ और भी मैं घी बनाने का तरीका शेयर की हूँ फ्रेंड। तो उम्मीद करेंगे कि आपको ये घी बनाने की रेसिपी पसंद आया होगा फ्रेंड। अगर पसंद आया होगा तो अपने फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और फ्रेंड, अगर आप हमारे चैनल में नए आते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर करें, ताकि मैं ऐसे ही नया नया रेसिपी लेकर आते रहें। और इस तरह से आप बहुत सारे पैसा के बचत कर सकते हैं फ्रेंड, घर में घी बनाकर। पूजा पाठ में भी गाय का ही घी यूज होता है। Thanks for watching, मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।